असलाम लेकुम स्टुरेंट्स हमारी आज की एक्टिविटी है टाइपस ओफ रूट्स रूट्स प्लांट का वो पार्ट है जो जमीन के नीचे ग्रो करता है और रूट्स का जो मेन फंक्शन है सॉल से वाटर, सॉल्स और मिन्रस को एब्जॉब करना होता है और हमने रूट की तेन टाइपस पड़ी थी टैप रूट, एडवन्टिशियस रूट्स और फाइब्रस रूट्स टैप रूट ऐसी रूट को कहते हैं जिसमें मेन जो रूट होती है वो ठीक होती है और इसके side, main जो इसकी root जो होती है वो मोटी होती है और side से छोटी छोटी सी branches निकलती है तो ऐसे root को हम tap root कहते हैं tap root में जो examples हैं, हमारे पास radishes हैं, wheat हैं, carrots हैं यह सारी tap roots की example है next हमारे पास the adventitious root वो root जो directly stem से नीचे grow करती है उसे हम adventitious roots कहते हैं इसमें हमारे पास onion की example है यह onion की root है, यह stem है onion bulb भी से कहते हैं और इसके नीचे जो roots grow कर रही है वो onion bulb से नीचे की तरफ roots grow करती हैं तो इन्हें हम adventitious roots कहते हैं next हमारे पास the fibrous roots वो roots जो यह same time पर निकलती हैं और same ही size की होती है हमारे पास root की यह जो type है यह fibrous roots कहलाती है और इसकी example हमारे पास grass है grass में जो roots निकलती है same time पर और same ही size की होती है और इन roots को हम fibrous roots कहते हैं हाँ जी हैसन तो बताएं जो आपके पास यह root है यह कौन से root की type है जी हाँ यह tap root है जी मुहमद हमदान जो आपके पास root है इसका नेम जी यह adventitious root है onion की root adventitious root होती है जी जलाज शफी जो आपके पास root है वो कौन सी है जी हाँ यह fibrous root है grass की root जो होती है वो fibrous root कहलाती है I hope बेटा के आप लोगों को types और root अच्छे से समझ आई होगी Thank you